Hello students, this is Ritu Sharma. Welcome back to my YouTube channel EduFlight. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे OBE result की। यस, काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स का Open book exam result आ चुका है आपका। तो इस वीडियो में हम लोग यही देखेंगे कि किस तरीके से आपको result देखना है, किस किस सब्जेक्ट का result आया हुआ है, क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें हैं यहाँ पर जो कि आपको जानना ज़रूरी है। अदरवाइज़ आप कंफ्यूज हो जाओगे कि आपको result चेक कैसे करना है। तो प्लीज़ इस वीडियो को आपको एंड तक देखना है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि जिन भी बच्चों को result आ गया है वो अपना result चेक कर सकें। और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe and press the bell icon ताकि आगे भी कोई अपडेट आती है उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, ठीक है। अब एक चीज़ समझो यहाँ पे कि देखो, इस बार जो एग्जाम हुए थे ना आपके, चाहे फिर वो SOL के स्टूडेंट के हों, चाहे फिर वो NCWEB के स्टूडेंट के हों, चाहे फिर वो रेगुलर के स्टूडेंट के हों, सबने डी सबके एग्जाम जो है वो ड्यू ने ही कंडक्ट कराए थे। तो जो result है वो भी ड्यू ही डिक्लेयर करेगा इस बार, ठीक है। ये चीज़ समझ ली आपने। और फिर अब यहाँ पे ऐसा भी होगा कि काफ़ी सारे बच्चों के result में प्रॉब्लम होगी क्योंकि ऑनलाइन एग्जाम हुए हैं ना, तो डेफिनेटली प्रॉब्लम आनी, किसी का मेल सेंड नहीं हुआ होगा या रिसीव नहीं हुआ होगा वहाँ पे, या किसी बच्चे ने एग्जाम दिया उसको फिर भी वो वहाँ पे एब्सेंट दिखा देंगे, ठीक है। तो उस केस के लिए मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बनाई थी कि अगर आपके result में प्रॉब्लम आती है तो आपको क्या करना है। लेकिन अब उसमें थोड़े से चेंजेस हुए हैं कि अब पहले क्या था कि आपको फिजिकली जाना था डिपार्टमेंट में, लेकिन अब उन्होंने थोड़े से चेंजेस कर दिए हैं उस चीज़ में, ठीक है। तो वो चेंजेस क्या हुए हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपने के result में कोई प्रॉब्लम है तो आप उसको कैसे डील कर सकते हो, कैसे कांटेक्ट कर सकते हो इन लोगों से कि आपका result वो करेक्ट कर दें, ठीक है। तो वो जो वीडियो है वो मैं इसमें नहीं बताऊंगी, वो वीडियो आपकी शाम को आएगी, ठीक है। अभी फिलहाल हम इस वीडियो में बात करेंगे किस किस कोर्स का result आ गया है और कैसे आपको result को चेक करना है, ओके। तो फटाफट से चलते हैं DU की वेबसाइट पर। तो यह है यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली की ऑफिशियल वेबसाइट, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। इसमें जब आप जाते हो यहाँ एग्जामिनेशन वाले सेक्शन में, तो यहाँ पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ नोटिफिकेशन वाले सेक्शन में, ठीक है। ऊपर जो, जो एग्जामिनेशन डेट शीट आते हैं ना, इसमें नहीं, इसके नीचे भी जो नोटिफिकेशन होती है ना उसमें, तो मेरे को यहाँ पे ये साइड में शो कर रहा है। तो यहाँ पे देखो ये जो नोटिस है ना, यहाँ पे लिखा है result of UG and PG, मतलब UG और पीजी दोनों प्रोग्राम्स का है ये, for the session May and June 2020, मतलब जो लास्ट ईयर मई में स्टार्ट हुआ था और जून में जो अब 2020 में खत्म हुआ examination, and the sorry and examination held in OBE mode. तो जिन बच्चों के ओपन बुक एग्जाम हुए हैं ना उसकी ये बात करें जो कि अगस्त में हुए थे, तो जिन बच्चों के अगस्त में ही एग्जाम हो गए थे, मतलब उनके सारे एग्जाम हो गए थे ना, कुछ बच्चों के अगस्त में जिन्होंने अभी दोबारा सेकंड फेज में नहीं दिया, उन तक का result उन्होंने डिक्लेयर कर दिया यहाँ पे। तो इस पर जब आप क्लिक करते हो तो कुछ ऐसा खुल के आता है। यहाँ पे देखो क्लियरली लिखा था students whose result have not been declared are shown absent in any paper. ऐसे बच्चे जिनका result डिक्लेयर नहीं हुआ है या फिर वो अब्सेंट शो रहे हैं, are advised to submit an application for the rectification. अब ये कर, कैसे करनी है ये मैं आपको डिटेल में बताऊंगी शाम वाली वीडियो में। अब यहाँ पे हम बात करते हैं, पहले ये चेक करते हैं किस किस सब्जेक्ट का result आया है। तो यहाँ पे देखो लिखा हुआ लिस्ट ऑफ डिक्लेयर्ड result, यहाँ पे आप जब क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको ये वो सब्जेक्ट्स दिखा देगा, सेमेस्टर या जो भी है, ठीक है। तो चाहे आपका फर्स्ट सेमेस्टर का हो result, सॉरी सेकंड सेमेस्टर का हो, फर्स्ट ईयर का, सेकंड ईयर का या थर्ड ईयर का पार्ट जो भी है, तो यहाँ पे आपको वो दिखा देगा सब्जेक्ट्स। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं किस किस सब्जेक्ट्स के सेमेस्टर वालों के और एनुअल वालों के किस किस सब्जेक्ट के result आए हैं, ठीक है। यहाँ से चेक कर सकते हैं वो चीज़ आप, चाहे SOL के स्टूडेंट हो या फिर रेगुलर के स्टूडेंट हो। तो यहाँ से चेक करने के बाद उसके बाद अब आपको result कैसे चेक करना है अगर आपके सब्जेक्ट का result आ गया है तो, ठीक है। तो अब आप जाओगे यहाँ पे स्टेटमेंट ऑफ मार्क्स के अंदर। स्टेटमेंट ऑफ मार्क्स में यहाँ पे क्या करना है आपको, please select the college name. यहाँ से आप कॉलेज नेम सेलेक्ट करोगे। अब देखो इसके अंदर आपको स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग का भी मिल जाएगा, NCWEB का भी मिल जाएगा ऑप्शन जब नीचे जाओगे तो, और यहाँ पे रेगुलर के तो सारे कॉलेजेस हैं ही, ठीक है। ये चेक करोगे यहाँ पे आप, उसके बाद और फिर यहाँ पे अपना एग्जामिनेशन रोल नंबर डालोगे, लिखा है ना please fill the exam roll number, ठीक है। और ये जो प्रोसेस है ये दोनों को ही करना, चाहे वो UG के स्टूडेंट हो या PG के स्टूडेंट हो। फिर यहाँ पे क्या डालना है आपको, please type the captcha code. तो यहाँ पे ये जो कोड दिख रहा है ना, यही आपको टाइप करना है और प्रिंट स्कोर कार्ड पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो जिन बच्चों का result डिक्लेयर हो चुका है उनका तो result खुल के आ जाएगा, ठीक है। और जिन बच्चों का result डिक्लेयर नहीं हुआ है उसमें ऐसे कुछ लिखा आ जाएगा, सॉरी नो result फाउंड, ठीक है। तो प्लीज़ यहाँ से चेक कर लेना, पैनिक नहीं होना अगर नो result फाउंड आ रहा है तो, क्योंकि हो सकता है कि आपके सब्जेक्ट का या आपके कोर्स का result अभी ना आया हो, है ना। यहाँ से चेक कर लो, अगर आपके लिस्ट में वो सब्जेक्ट है तो आपका result आ जाना चाहिए। उसमें अगर कोई प्रॉब्लम हो रही है तब आप वो एप्लीकेशन वाला प्रोसीजर फॉलो करोगे। और अगर आपके result में कोई प्रॉब्लम नहीं है और अगर आपका result अभी तक नहीं आया, वो सब्जेक्ट शो नहीं कर रहा है, तो शांति से तसल्ली करके बैठो, कुछ टाइम बाद आपका, आप देखो result आना शुरू हो गया ना, दैट मीन्स कुछ टाइम बाद आपका result आ जाएगा, तो टेंशन लेने की बात नहीं है। और जिनके सब्जेक्ट शो कर रहा है यहाँ पे उनका result आप चेक कर सकते हैं यहाँ से। तो इसी तरीके से करना है, और जिनका नहीं आया वो थोड़ा सा वेट करो तो आ जाएगा result उनका भी, ठीक है। तो ये थी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन। I know कि बच्चों को बेसब्री से इंतज़ार था, कितने बच्चे पूछ रहे थे कि मैम हमारे एग्ज़ाम तो अगस्त में ही कंप्लीट हो गए थे, तो हमारा result कब आएगा, फर्स्ट फेज़ में हमारे सारे एग्ज़ाम हो गए थे। तो फिलहाल के लिए तो ये जो result है वो फर्स्ट फेज़ वालों के लिए डिक्लेयर किया गया, जिनके सारे एग्ज़ाम फर्स्ट फेज़ में ही हो गए थे। अब अगर जिन बच्चों के कुछ एग्जाम सेकंड फेज़ में हुए हैं तो हो सकता है उनका result जो है थोड़े टाइम बाद आए, ओके। तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ताकि जिन भी बच्चों की यहाँ पे लिस्ट में दिए हुए हैं सब्जेक्ट, अगर उनका वो सब्जेक्ट है तो वो अपना result देख सकें, और जिनका नहीं आया वो थोड़ा सा वेट कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और इसके बाद जो मेरी वीडियो आएगी कि किस तरीके से आपको अप्लाई करना है अगर आपके result में कोई प्रॉब्लम है, आपको एब्सेंट शो करा गया है कहीं पे भी अगर result के अंदर, तो वो ज़रूर देख लेना। इनकेस अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप वो प्रोसीजर को फॉलो कर पाओगे, ठीक है। और अभी तक भी अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो please do subscribe and press the bell icon. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, all the best.